नमस्कार दोस्तों, नमस्कार भाइयों, मैं Vijendra Singh RBS training and test centre मोतीराम अड्डा गोरखपुर में आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। सभी भाइयों से निवेदन है कि मेडिकल इक्विपमेंट हाउस ये एक मेंटेनेंस कंपनी है जो बहुत बड़ी मेंटेनेंस कंपनी है Saudi Arabia की। Saudi Arabia का Client Interview 27 तारीख को, ये इंटरव्यू दिल्ली में चलेगा। जो दिल्ली के लोग हैं, लोकल के हैं, चाहे जो इंटरव्यू देने जा सकते हैं वहाँ पे दिल्ली में, वही भाई केवल इसके बारे में जानकारी लेके वहाँ पहुँचेंगे। 26 तारीख को दिल्ली में पहुँचना है, 27 को Client Interview है। जो भी भाई जाएंगे इसमें टाइम हम बता देंगे आपको। 26 तारीख को शाम तक आपको वहाँ पहुँच के ऑफिस पे डॉक्यूमेंट जमा करना है। 27 को Client Interview चलेगा Saudi Arabia का। सर्विस चार्ज इसमें नब्बे हज़ार है, सारा काम आपका इंक्लूड रहेगा इसमें, टिकट वीजा वगैरह। ट्रेड मैं आपको बता दूं, generator, generator technician, electrical, electrical में जो काम किए होंगे, जनरेटर टेक्नीशियन चाहिए इसमें, इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियन भी चाहिए, इलेक्ट्रीशियन भी चाहिए, एलिवेटर टेक्नीशियन भी चाहिए, टेलीफोन टेक्नीशियन चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नीशियन, फोटोग्राफर टेक्नीशियन चाहिए, home appliance H V A C technician, H V A C chiller technician, safety technician चाहिए, फायर फाइटिंग टेक्नीशियन भी चाहिए, जनरेटर टेक्नीशियन मैकेनिकल का फील्ड जिनको जानकारी है वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लॉन्ड्री टेक्नीशियन भी है, मेडिकल ग्लासेस टेक्नीशियन है, बॉयलर टेक्नीशियन है, पंप टेक्नीशियन है, केमिस्ट का जो काम किए हैं उसमें इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं, मेसन टाइल्स मार्बल मेसन है और पेंटर भी हैं, प्लम्बर, कारपेंटर, एमएपी टेक्नीशियन। ये टोटल 26 ट्रेड है, 26 ट्रेड का रिक्वायरमेंट है। ये मेडिकल रिलेटेड मेंटेनेंस का काम करती है कंपनी। कंपनी बहुत अच्छी है, सर्विस चार्ज नब्बे हज़ार है, कोई एडवांस वगैरह वहाँ नहीं देना है, इंटरव्यू चार्जेस वगैरह नहीं देना है। जो भाई जाना चाहते हैं, अगर अच्छा एक्सपीरियंस है इस फील्ड का, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए डिटेल्स आप चेक कर लें। सराय JULLENA आपको पहुंचना है, 27 तारीख में इंटरव्यू है। 27 को अगर सुबह पहुंचते हैं 8-9 बजे तो भी आपका इंटरव्यू हो जाएगा, लेकिन 26 को ही कोशिश करें शाम को आप वहां पहुंच जाएं अगर इंटरव्यू देना चाहते हैं दिल्ली में। दिल्ली में Sarai JULLENA new friends colony है, ऑफिस का काम है, ये ऑफिस में ही जाना है, वहीं पे इंटरव्यू चलेगा। और सभी भाइयों से निवेदन है कि आप जो भाई जा सकते हैं वही बात करके एड्रेस लेके आप वहाँ पहुँचेंगे। ऐसा नहीं कि बिना मतलब में आपने फ़ोन कर दिया, पूछ लिया, कोई मतलब नहीं बनता। जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वही पहुँचेंगे वहाँ पे इंटरव्यू देने के लिए, बाकी कोई भी कैंडिडेट वहाँ नहीं पहुँचना है।
और जो भी ट्रेड मैंने आपको बताया है इसका जानकारी आपको होना चाहिए। White background photo, original passport, experience certificate, biodata, passport की कॉपी। अगर रिटर्नर हैं तो एक्सपीरियंस बहुत ज़रूरी है। रिटर्नर अगर कोई भाई हैं तो एक्सपीरियंस इसमें बहुत ज़रूरी। सैलरी तेरह सौ से लेके अट्ठारह सौ दरहम तक सैलरी है। ड्यूटी आठ घंटे का है, हफ्ते का छः दिन है। एम्प्लॉयमेंट वीज़ा मिलेगा, स्टैंपिंग वगैरह सारा कंपनी इंक्लूड करके आपको नब्बे हज़ार की बात है। टाइम इसमें देखिए, जो सऊदी में अप्लाई किए होंगे, सऊदी के बारे में जानकारी लिए होंगे, तो सऊदी में दो से ढाई महीना टाइम लगता है, तो इतना टाइम आपको देना पड़ेगा इस काम के लिए। रही बात है कि इसमें कोई एडवांस नहीं है, सर्विस चार्ज पहले नहीं देना है, आफ्टर वीज़ा पेमेंट है। जो भी भाई हैं इसमें देख लें कैसे क्या, अगर इंटरव्यू देना इच्छुक है तो ही वो भाई पहुंचेंगे। सत्ताईस नौ इसी महीने में सत्ताईस तारीख को Client Interview है, Sarai JULLENA Delhi, new friends colony Delhi में इंटरव्यू है। आप वहाँ पहुँच के छब्बीस तारीख को हमारा एड्रेस आपको हम प्रोवाइड कर देंगे, उससे पहले कोई एड्रेस आपको नहीं दिया जाएगा। अगर आप इंटरव्यू में जाना चाहते हैं तो कॉल करके जानकारी ले सकते हैं, इच्छुक हैं जाना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में आप देख लें, दिए गए नंबर पे कॉल करके अपनी जानकारी उपलब्ध करा लें और इंटरव्यू देने पहुँचें। कोई वहाँ पे एडवांस नहीं देना है। ट्रेड बहुत अच्छा अच्छा ट्रेड है इसमें, जनरेटर टेक्नीशियन है, इलेक्ट्रीशियन है, एग्जा एलिवेटर टेक्नीशियन है, H V S C technician भी बहुत ज़्यादा, H V S C technician, chiller technician भी है, सेफ्टी टेक्नीशियन है, फायर फाइटिंग का जिनको काम आता है वो भी है, कारपेंटर, शटरिंग कारपेंटर भी हैं, स्टील फिक्सर, मेसन, प्लम्बर भी हैं, पेंटर भी हैं इसमें, बॉयलर टेक्नीशियन है, लॉन्ड्री टेक्नीशियन जिनको जानकारी है वो अप्लाई कर सकते हैं। टोटल कंपनी मेंटेनेंस का काम ज़्यादा करती है, मेंटेनेंस रिलेटेड जो भाई हैं अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई कर सकते हैं। कंपनी एम्प्लॉयमेंट वीजे पे ले जा रही, बिना इंटरव्यू दिए कोई भी काम आपका नहीं होने वाला, इंटरव्यू आपको देना पड़ेगा। और जिस ट्रेड का होंगे, जिस फील्ड का आप बात करते हैं उसी फील्ड का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट वगैरह चाहिए, दूसरा कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं चलेगा। मैं सभी दोस्तों से निवेदन करूंगा कि जो इसमें अप्लाई करेंगे, दिल्ली में जाएंगे, तो कृपया करके वही भाई जाएं जिन्हें ये लगे कि हमने इंटरव्यू निकाल लेना, इंटरव्यू फाइनल हम कर लेंगे, वही भाई जाके वहाँ पे इंटरव्यू देंगे। RBS ट्रेनिंग एंड टेस्ट सेंटर, जिनका इंटरव्यू फेल हो जाएंगे वो शाम तक अपना पासपोर्ट वहाँ रुक के पासपोर्ट आप ले लेंगे। अगर आप पासपोर्ट नहीं लेते हैं तो वो आपकी गलती है, क्योंकि बड़ी वहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ होता है, इसलिए पहले ही भाई अगर आपका काम नहीं होता, इंटरव्यू फेल हो जाते हैं, तो आप अपना बता के कुछ टाइम दे के अपना पासपोर्ट वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन काम हो जाने के बाद, इंटरव्यू पास हो जाने के बाद पासपोर्ट आपका जमा हो जाएगा, जो कि फाइनली आपको नहीं मिलने वाला है। जब आपका काम जमा हो जाए तो पचहत्तर सेवेंटी फाइव डेज टाइम आपको देना पड़ेगा। Saudi Arabia का काम है, नब्बे हज़ार सर्विस चार्ज है, कोई एडवांस नहीं है। ई C R, E C N R दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं इसमें।
E C R E C N R दोनों अप्लाई कर सकते हैं। गल्फ रिटर्नर है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, इंडियन एक्सपीरियंस है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। कोई चार्ज वगैरह पे नहीं करना है, सब आफ्टर वीजा पेमेंट है। Saudi Arabia की मेंटेनेंस कंपनी है। डिस्क्रिप्शन में पूरी डिटेल्स देख लीजिएगा, नेट पे सर्च कर लीजिएगा। कंपनी बहुत बड़ी है, मेंटेनेंस का ही काम करती है, बहुत बड़ी कंपनी है। RBS ट्रेनिंग एंड टेस्ट सेंटर मोतीराम अड्डा गोरखपुर। हमारा ऑफिस गोरखपुर में है, लेकिन ये इंटरव्यू दिल्ली में चलेगा जो Sarai JULLENA new friends colony में है। आप वहाँ पहुँच के, पहुँचने के बाद ही आपको एड्रेस दिया जाएगा, उससे पहले कोई डॉक्यूमेंट कोई एड्रेस आपको नहीं दिया जाएगा। जो भाई पहुँचेंगे वहाँ पे 26 को शाम को पहुँच जाना है, पहुँच के आप कॉल करें और अपना डिटेल ले लें। अगर 27 को मॉर्निंग में भी 9 बजे से पहले पहुँच जाएंगे इंटरव्यू हो सकता है, लेकिन टाइम वहाँ आपको देना पड़ेगा। भीड़ बहुत ज़्यादा होगा क्योंकि रिक्वायरमेंट भी बहुत बड़ा है, रिक्वायरमेंट भी बहुत ज़्यादा है, सैलरी बहुत अच्छी है। Saudi Arabia की 1300 से 1800 सैलरी है, तो सैलरी भी बहुत अच्छा है। कृपया करके आप लोग ध्यान दें, जो जाना चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप पहुँचें, इंटरव्यू दें Saudi Arabia का। नमस्कार, जय माता दी।